हाँ जी भाई बोलो फीफा फीफा? कोली ने कप्तानी से दिया इस तीफा नमस्ते जैहिंद मैं वहुआ नमस्कार मैं हूँ रॉनक और यह रंतंतर अभी थोड़े दिन पहले की तो बात है हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि एक न्यूस पेपर रिपोर्ट ने बताया है कि किस तरह T20 वर्लकप के बाद कोली लिमिटेड ओवर फॉर्मैट में कप्तानी छोड़ देंगे करना चाहेंगे कि आपको इस चैनल पे कुछ नया दिखेगा वो भी 19 तारीक की सुबे से न्यू लुक न्यू वाइब न्यू एनरजी बोले तो क्रिकेट के क्रेज का नया फेस जिया इसके उपर हमने एक डील भी अपने इंस्टा पे डाली है तो चैनल सब्सक्राइब करो और डिस्क्रिप्शन में भी चले जाना डिस्क्रिप्शन में क्यों बहुआ भाई वहां माई 11 सडगल आप का लिंक दिया है उस पे क्लिक करके उसको भी अपने फोन में डाउनलोड करो क्यूंकि 19 को है तीट्वेंटी लीक का पहला मुकाबला और हर मुकाबले में आपको कडोरपती बनने का मौका मिलेगा खूप साड़ा cash जीतने का मौका मिलेगा और वो कैसे मिलेगा बहुआ वो आप मुच पे छोड़ दो बस आप जल्दी से description में जो link दिया है उस पे click करके download तो करो My 11 Circle app ठीक है और तयार हो जाओ कडोरपती बनने के लिए कैसे हम आपको जल्दी बताएंगे लेकिन याद रखना वापस लोटते हैं विराट कोली पर कल शाम को पांच बचकर तीड़पन मिनट पर विराट कोली के ट्विटर अकाउंट से एक statement पोस्ट होता है क्या लिखा है विराट ने उस statement में आईए आपको बताते है विराट लिखते हैं कि भारती टीम का प्रतिनिधित्तो करना उनके लिए गर्व की बात है जिनोंने भी बतार भारती कप्तान उनको सपोर्ट किया वो उन सब के शुक्र गुजार है विराट ने साथ ही साथ सपोर्ट स्टाफ सेलेक्शन कमिटी और अपने कोच को भी थैंक्यू बोला है इसके बाद दूसरे paragraph में लिखा है कि वो 8-9 साल से तीनों फॉर्माट खेल रहे हैं और पिछले 5-6 सालों से कप्तान भी हैं ऐसे में वोकलोड मैनेज करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है वो अपने आपको भारती टीम की वंडे और टेस्ट टीम की कप्तानी के लिए पूरी तरह से तयार रखना चाहते हैं और इस वज़े से T20 बतौर कप्तान वो छोड़ देंगे बतोर प्लेयर वो तीनों फॉर्माट खेलना जारी रखेंगे फिर आखरी पैड़ाग्राफ में विडाट ने ये भी लिखाए कि इस नतीजे पर पहुँचने के लिए उन्होंने रवी सास्तिरी और रोहित सर्मा से डिसकर्शन भी किया और दुबाई में होने वाले टी ट्वेंटी वोल्ड कप के बाद वो टी ट्वेंटी में भारती टीम की कप्तानी छोड़ देंगी ये बात उन्होंने जैशा और सौरफ गांगली को भी बता दी है इसका मतलब समझेता या इसका मतलब यही है कि अगले साल जो फिर से टी ट्वेंटी वोल्ड कप होने वाला है उस्टेलिया में उसमें भारती टीम को एक नया कप्तान मिलेगा क्या उम्र में विराट कोली से एक साल बड़े रोहित चर्मा को ये पोजिशन मिलने वाली है या टीम मैनेजमेंट केल राउल शेय सही और रिशपन जैसे चोटे उम्र वाले जो खिलाडी है उन पर दाओं खिलेगा ताकि आने वाले टाइम तक इंडिया को कोई स्टेबल कैप्टन मिल जाए साइध इस बात का फैसला नौंबर में वर्ल्ड कप के बाद ही हो लेकिन पूरा देश विराट कोली को उनकी क्रिकेट में दी गई सर्विसेस के लिए थैंक यू बोलता है सेलिउट करता है कोली ने 45 मैचों में भारती टीम की कप्तानी करी है टी ट्वेंटी में जिसमें 29 में इंडिया को जीत मिली और सिर्फ 14 में हार मिली है विन परसेंटेज के हिसाब से देखा जाए तो वो धोनी से भी जादा जी हां सही सुन आपने माही भाई से जादा कामयाब टी ट्वेंटी कैप्टन है इस सांदार रिकॉर्ड के लिए बहुत बहुत सुक्रिया चीकू भाई आप बस पूरा हिंदुस्तान ये चाता है कि टी ट्वेंटी की कप्तानी से जब आप अलविदा करो यानि बाए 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 बोलो तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के साथ ही बाए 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 और उसे जीत कर बोलो, जी हां हम आपके साथ हैं, और आपके बाद जो भी कप्ताना है, हम चाहते हैं आप भी उसके साथ रहें, उसको वैसे ही फुल सपोर्ट दें, जैसे दोनी को दिया था, बाकि उन अख़बार वालों से भी हम कुछ कहना चाहेंगे, तुम नहीं मैं कहना करके डाउनलोड कर लो, माई 11 सरकल आप और करोड़ पती बनने को तयार हो जाओ, कैसे वो बहुआ आपको आगे बताएगा, लेकिन पहले डाउनलोड तो करो, और हां हम आपसे मिलेंगे कल एक और चौकस वीडियो के साथ, और 19 ताडिक से इस चैनल पर होगा, कमाल, धमाल धोती फार रूमाल, अलग लेवल का बवाल, तयार रहना, चैनल सब्सक्राइब करना, फेस्बूक पर देख रहे तो पेज को लाइक करना, इंस्टाग्राम और टेली ग्राम पर भी राम राम जरूर बोलना, सी यू टुमाडो, बाइबा, टेक केर, एंड जैहिंद, कोली यू डुक मैं, यू डुक